हम बात करेंगे nth derivative की। किसी भाई हमने एक बार डिफ्रेंशिएट किया, दो बार किया, तीन बार किया, बोले अगर एन बार करें तो क्या करोगे? तो एन बार एक तो हर फंक्शन का हो नहीं सकता, तो स्टैंडर्ड रिजल्ट्स होंगे जिनको एन बार आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा जी, ठीक है। तो कुछ रिजल्ट्स के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। जैसे मान लिया आपको करना है dn of ax plus b की पावर m। ध्यान से समझिएगा, थोड़ा कुछ स्पेशल केसेस आपको दिक्कत कर सकते हैं। dn बोले तो n बार डेरिवेटिव करना है ax plus b की पावर m। अब देखो ध्यान से कैसे करेंगे। पहले एक बार डिफ्रेंशिएट करो, इसका क्या होगा, इसका एक बार डिफ्रेंशिएशन मालूम है ना क्या होगा, m, और भाई इसको आप x मानेंगे, m ax plus b की पावर m minus 1, और जो इसका करेंगे तो क्या आएगा, a आएगा। तरीका मालूम बताएं हम, जब भी होल पावर होता है, जब भी होल पावर होता है अंदर चाहे अक्कड़ बक्कड़ जो भी लिखा हो उसको आप क्या मान लेंगे, x, x power n लगा देंगे, ठीक है। अब एक बार और डिफ्रेंशिएट करते हैं तो m तो था ही, यहाँ क्या आ जाएगा m minus 1, और इसका क्या हो जाएगा ax plus b की पावर m minus 2, और यहाँ क्या आ जाएगा a square. अब हमको यहाँ पर सिमेट्री देखनी पड़ेगी कि एक बार डिफ्रेंशिएट करने से ये चीज़ कैसे चेंज हो रही है, ये कैसे चेंज हो रहा है और ये कैसे चेंज हो रहा है, ये देखना पड़ेगा। अब ज़रा सावधान, एक बार और कर लेते हैं y3, तो m, m minus 1, यहाँ क्या आएगा m minus 2 आएगा, यहाँ a की पावर 3 आएगा, यहाँ ax plus b की पावर m minus 3 आएगा। अब जरा देखिए ध्यान से, एंड सो ऑन, ऐसे हो गया। अब मैं n बार करने जा रहा हूँ और ज़रा थोड़ा ध्यान से समझिएगा। जब हमने 1 बार डिफ्रेंशिएट किया तो यहाँ m आया, यानी कि यहाँ पर m, हम m का इससे संबंध निकालना चाहते हैं। m को हम एक बार डिफ्रेंशिएट किया ना तो m minus 1 plus 1 ले सकते हैं, m ही तो आएगा ना, क्यों?
हाँ, m minus 1 plus 1,
यहाँ पर क्या आया बाद में, वो m minus 1 आया।
m minus
कितनी बार डिफ्रेंशिएट किया आपने, दो बार, तो इसको m minus 2 plus 1 ले सकते हैं। यहाँ बाद में क्या आया लास्ट में, m minus 3 2, और कितनी बार किया है तो m minus 3 plus 1 ले सकते हैं। तो आपने क्या देखा कि जितनी बार डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं उसको m से माइनस कर रहे हैं और एक एक्स्ट्रा प्लस कर रहे हैं, तो यानी इसका रिजल्ट क्या मैं m, m minus 1, m minus 2 up to m minus n plus 1 लिख सकते हैं। एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो a, दो बार में a square, तीन बार में a cube, तो n बार में एक पावर n, एक बार में इसकी पावर m minus 1, दो बार में m minus 2, तो n बार में ax plus b की power m minus 1। Have you got it? समझ में बात, फटाफट नोट करते रहिए।
देखिए अब ये तो nth derivative आपका आ गया। अब यहाँ कुछ स्पेशल केस है। पहला केस, जरा सावधान, पहला के केस कह रहे हैं कि if m is positive integer, if m is positive integer हो पहली बात तो ठीक है, यानी नेचुरल नंबर कह सकते हैं, और m जो है ना वो greater or equal to n हो। जरा समझ के करिएगा, ठीक है नहीं, m बड़ी संख्या है ये, ठीक है। अगर m बड़ी संख्या है तो m minus N जब करोगे तो पॉजिटिव आएगा ना, आएगा ना, और उसमें से +1 कर रहे हो यानी ये संख्या पॉजिटिव रहेगी ना, यानी कि m plus n plus 1, जरा देखिए ध्यान से, और आपको निकालना है dn of a x plus b की पावर m, और आपने कहा m बड़ी संख्या है, तो जरा देखिए ध्यान से, m m minus 1 और लास्ट में क्या आया है m minus n plus 1, इससे एक कम कर सकते हो इसको,
इससे m को
इससे एक और कम करिए, क्या बन जाएगा, m minus N हो जाएगा ना। भाई आप एक एक माइनस कर रहे हो ना, इससे और एक माइनस करो तो ये क्या बन जाएगा, m minus 1, और एक माइनस करो, सॉरी m minus N, और एक माइनस करो तो m minus n minus 1, और कम होते होते कहाँ तक जाएगा, 2 इंटू 1 तक जाएगा, चला जाएगा ना। तो यानी कि हमने क्या किया, यहां से लेकर के यहां तक की संख्या को मल्टीप्लाई कर दिया इसमें, तो डिवाइड भी करना पड़ेगा ना, तो अपान में भी m ने कर दिया, m minus n into m minus n minus 1 up to 2 into 1, और उधर जो लिखा है a की power n into a x plus b की पावर m minus N, उसको तो लिखा रहने दिया हमने, ठीक है। ये क्या लिखा है जरा ऊपर देखिए, कुछ दिखाई पड़ रहा है आपको?
m m minus 1 m minus n plus 1 m minus n minus 1
नहीं, कुछ दिखा आपको? नहीं दिखा, ध्यान से देखिए।
एक।
M natural number था, m लिखा, फिर एक कम हुआ, फिर कम हुआ, होते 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 कहाँ तक गया? तो कोई नंबर जब कम होते होते 1 तक जाता है तो क्या बन जाता है, फैक्टोरियल बन जाता है। यानी क्या मैं कह सकता हूँ ये फैक्टोरियल m लिखा हुआ है और ये फैक्टोरियल m minus N लिखा हुआ है, into a to power n into a, ये ए एक्स प्लस बी है, साफ साफ करिएगा m minus N, तो ए एक्स प्लस बी की पावर m minus N हो गया। तो ये कब हुआ, जब m greater than, ये रिजल्ट समझ में आई बात आएगा ना, नोट करिए। दूसरे केस में कह रहे हैं कि अगर मान लिया m की वैल्यू n के बराबर हो, देखो जब आप डिफ्रेंशिएट कर रहे थे तो एक एक पावर कम हो रही थी ना, और कितनी बार डिफ्रेंशिएट किया आपने, n बार, तो यहाँ n minus N हो जाएगा ना, तो क्या हो जाएगी वैल्यू, 0। तो अगर हमको मतलब n बार डिफ्रेंशिएट करना है किसको, ax plus B की पावर n को, भाई आप कह रहे हो m बराबर n है, जितनी बार डिफ्रेंशिएट करना उतनी ही पावर है ये, तो अल्टीमेटली यहाँ पर m minus n minus n आ जाएगा ना, तो ये वैल्यू 0 हो जाएगी, तो ये फैक्टोरियल n हो जाएगा और नीचे फैक्टोरियल 0 आएगा ना, और इंटू 8 पावर n, तो ये रिजल्ट आएगा फैक्टोरियल n, क्योंकि फैक्टोरियल 0 1 होता है, तो ये n बार डिफ्रेंशिएट हो गया। ठीक है, लिखिए ये केस हुआ। तीसरा केस क्या कह रहे हैं कि अगर m जो है ना वो लेस देन n हो। अब यहां लफड़ा समझिएगा, मतलब रिजल्ट क्या आएगा तो बात की बात है ना। अब देखो आप n बार डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं किसको, ax plus b की पावर m। जब एक बार डिफ्रेंशिएट किया था ये वैल्यू क्या आ गई थी, कम होती जा रही थी ना, तो कम होते होते अब से कहा गया m is less than n, तो ये कम होते होते अल्टीमेटली कांस्टेंट टर्म आ जाएगा, तो ये घटता घटता जाएगा तो ये कैसा हो जाएगा, कांस्टेंट टर्म आ जाएगा, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, 0। कैसे, देखो अगर मैं कहूँ कि आपको dn करना है या मान लिया d4 करना है, 4 बार करना है, 3x plus 4 की पावर 3 का 4 बार डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। तो जब आप तीन बार एक बार करते हो तो यहाँ क्या आ जाती है पावर 3 माइनस 1, 4 बार जब 2 बार करते हो तो यहाँ क्या आ जाता है 2 माइनस 3 माइनस 2, 3 बार करते हो तो क्या आ जाता है 3 माइनस 3, वैल्यू क्या आ जाती है 1। अब इसके बार करोगे तो 0 हो जाएगा। नहीं समझे, जब m जो n जितनी बार डिफ्रेंशिएट कर रहे हो तो वो वैल्यू बड़ी है, तो यानी कि आपने एक बार किया दो बार किया तो एक बार m भी रास्ते में आएगा। नहीं समझे, अगर m less than n है तो n की वैल्यू अगर 1 से लेकर के 50 तक लिखा तो यहीं कहीं तो m आएगा ना, तो जब इतनी बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो यहाँ m minus m हो जाएगा ना, तो वैल्यू 1 हो जाएगी, यानी वो कांस्टेंट टर्म आ गया, तो उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, 0। तो ये अगला केस हुआ जाकर के। तीसरा केस ये कह रहे हैं कि अगर मान लीजिए m is a negative integer हो, m is negative integer, तो आप कहेंगे ये रिजल्ट याद रखेंगे, नियमता तो याद ही रखना चाहिए,
Negative.
नहीं सभी केसेस याद रखने पड़ेंगे, अदरवाइज आप प्रूफ करके वहां रख दो वैल्यू, समझ में आ जाएगा। देखो नेगेटिव इंटीजर का मतलब क्या होता है, m की वैल्यू हम फिलहाल -p लिखे दे रहे हैं, ठीक है। तो अभी जो n बार आप डिफ्रेंशिएट कर रहे थे ax plus b की पावर m, तो आपका रिजल्ट क्या रहता है, m m minus 1 m minus 2 up to m minus n plus 1, तो यानी कि ये हो जाएगा minus p minus p minus 1 minus p minus 2 up to minus p minus n plus 1, ये था ना।
और क्या था, a to power n, यानी a to power n और a x plus b की पावर m minus n, तो m minus n मतलब माइनस m, क्या लिख रहा हूं, माइनस p minus n, यही तो आएगा। कितनी बार डिफ्रेंशिएट आपने किया है इसको, कितनी बार आपने डिफ्रेंशिएट किया है? अच्छा इसमें लेस मान के चले हैं क्या, पता नहीं क्या किया, एन टाइम किया है ना। तो यहाँ पर हर जगह माइनस आ रहा है, तो कितनी बार माइनस आएगा, एन बार आएगा ना। तो अगर सब में से माइनस कॉमन ले लें तो -1 की पावर एन हो जाएगा। यहाँ क्या बचेगा, p into p plus 1 into p plus 2 up to, ये माइनस कॉमन लिया है ना आपने, तो ये p plus n minus 1 हो जाएगा और ये a की पावर n हो जाएगा और ये ax plus b की पावर माइनस p minus n हो जाएगा। अब जरा सावधान, ये वैल्यू इधर बढ़ रही है ना, ये p आ रही फिर p plus 1 आ रही, बढ़ रही है ना, तो उल्टा घट रही है। अब देखिए यानी जब बढ़ रही है तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी जाएगा कि ये भाई ये p है, उससे एक बड़ा p plus 1 है, उससे एक बड़ा p plus 2 है, तो अल्टीमेटली ये सबसे बड़ी संख्या होगी। और इधर से कम करते जा रहे हो, इधर से कम करते करते कहाँ तक पहुंचे आप, p तर, इससे एक कम करो p minus 1, इससे एक कम करो p minus 2, घटते घटते कहाँ तक जाएगा, 1 तक जाएगा ना। तो यानी कि हम देखिए जरा ध्यान सुनिएगा, यानी ये -1 की पावर n, इसके पहले हम 1 into 2 into 3 up to p minus 1 ले सकते हैं ना। उसके बाद कौन आएगा, ये भाई साहब आएंगे, इसके बाद ये p आएगा, फिर उसके बाद p plus 1 आएगा और लास्ट में क्या आएगा, p plus n minus 1 आएगा, और into a to power n into a x plus b to power minus p minus n। बात समझ में आई? तो एक्चुअली आपने किया क्या है, यहां से लेकर के यहां तक आपने मल्टीप्लाई किया है ना, नहीं किया है। यह है क्या चीज, अगर मैं यहां से लेकर के यहां तक देखूं तो क्या लिखा है, p minus 1 के पहले क्या आएगा, p minus 2, घटते घटते 1 तक गया है, यानी आपने p minus 1 factorial से मल्टीप्लाई किया है ना, तो नीचे भी डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो नीचे क्या आ जाएगा, p minus 1 factorial. अब बताओ ये आपका यहां से लेकर के घटते घटते 1 तक गया है, तो ये क्या लिखा है, p plus n minus 1, यहां तक नोट करिए। अब देखिए ये आपका क्या आया है, ये चल क्या रहा है, dn of a x plus b की पावर एक तरीके से माइनस पी चल रहा है ना, माइनस पी चल रहा है। इस रिजल्ट को ध्यान रखिएगा, अभी इसका इस्तेमाल हम करेंगे। तो ये है -1 की पावर n, क्योंकि डिफ्रेंसिएशन तो n बार आप कर रहे हैं, और ये क्या लिखा है, p plus n minus 1 factorial लिख सकते हैं ना, और नीचे क्या लिख सकते हैं, p minus 1 factorial और इंटू ए की power n into a x plus b की पावर। आप देखो इसको माइनस पी माइनस एन लिखिए या इसको अपान में लिख सकते हो, तो माइनस पी माइनस एन लिख दीजिए, ठीक है। पहुंचे यहाँ तक। अब फिफ्थ केस है कि अगर m जो है ना वो -1 हो जाए, ये बहुत इस्तेमाल होता है। और क्यों होता है अभी हम बताएंगे। अब देखो -1 हो जाएगा तो अभी आप m को क्या रखते थे, माइनस पी रख रहे थे ना, तो यानी इसी रिजल्ट में p की जगह क्या कर दें, -1 कर दें, putting p is equal to, चलेगा ना भाई, सॉरी p को 1 रख दें,
M minus 1
m बराबर आपने माइनस पी लिखा था और आप कह रहे हो m is equal to -1, तो इसका मतलब p की जगह आप क्या लिख रहे हो, 1 लिख रहे हो ना, तो यहां p को 1 रख दें तो ये क्या बन जाएगा, dn of a x plus b की पावर -1। आपने p को 1 रखा है तो आएगा -1 की power n factorial 1 plus n minus 1 into a की power n into a x plus b की power -1 minus n upon p को 1 रखा तो 0 हो जाएगा ना, फैक्टोरियल 0, फैक्टोरियल 0 1 होता है, तो ये क्या आएगा, -1 की power n into factorial n into a की पावर n, और ये अपान में आप लिख सकते हो इसको ना, या into a x plus b की पावर माइनस एन माइनस 1, इसको नीचे ले आओ तो -1 की power n into factorial n into a की power n upon a x plus b की power n minus n plus 1। इस रिजल्ट को बहुत बिल्कुल कंठस्थ कर लीजिए, जिसको कहते हैं लर्न कर लीजिए। क्यों इस ये रिजल्ट बहुत इस्तेमाल होने वाला है, क्यों अभी क्यों अभी बाद में बात करेंगे, पहले यहाँ तो पहुंचिए। यानी एक तरीके से d n of 1 upon a x plus b है, इसको ऊपर ले गए तब इन्वर्स आया ना, तो ये रिजल्ट आया हुआ है। अब अगर आपको nth derivative निकालना है किसका, log a x plus b का, चेंज हो गया। अब log में एक दिक्कत है, डिफरेंशिएशन ऑफ log x क्या होता है, 1 अपान x, यानी पहले बार डेरिवेटिव करने पर ही log खत्म हो जाएगा, तो log की सिमेट्री तो चलने वाली है नहीं। यानी अगर मैं इसको y मान लेता हूँ, यहाँ पर ये क्या चीज़ है, y है ना, यानी y है आपका log a x plus b। तो जब इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको तो क्या आएगा, 1 अपान a x plus b, और ये a बाहर आ जाएगा। एक्चुअल में क्या आया है, a into a x plus b की पावर -1, ये पहला डेरिवेटिव है।
अगर दो बार डिफ्रेंशिएट करें तो अब ये पकड़ेंगे ना, लॉग का काम तो खत्म हो गया ना, तो ये ए स्क्वायर हो जाएगा और ये आ जाएगा ए एक्स प्लस बी की पावर -2। तीन बार डेरिवेटिव करें तो ए की पावर 3 हो जाएगा, ए एक्स प्लस बी की पावर -3। क्या हो रहा है ये लफड़ा, क्या हो रहा है ये कि एक बार किया तो ए आया, दो बार किया तो ए स्क्वायर आया, तीन बार किया तो ए क्यूब आया, एन बार किया तो ए की पावर। लेकिन एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये -1 भी तो आएगा यहाँ पर,
-1।
n x to power n minus 1 होता है। जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो एक्स पावर एन लगाओगे ना, तो और अगले में -1 -2 भी आएगा, ये भी चलेगा साथ साथ में, तो ध्यान ही नहीं दिया हमने।
हाँ, ये -1 तो आए।
यही तो आएगा ना। तो जरा आप थोड़ा इसको पकड़िएगा कैसे आ रहा है ये। देखो पहली बार में -1 आया हुआ है, है ना, और इसको पहले अच्छा लिखा रहने दीजिएगा, मान लीजिए पहले लिखा हुआ है, तो इस -1 का इससे क्या रिश्ता आ रहा है? मतलब भाई आपको y2 से इसको रिलेट करना पड़ेगा ना, कि दो बार किया तो -1 आया, मतलब दो बार किया तो -1 आया, मतलब
2 -1
-2 प्लस 1 आया ना,
हाँ, -2 प्लस 1।
इसी को कहेंगे -1। और इंटू में क्या आया, ए स्क्वायर आया, इंटू में क्या आया, ए एक्स प्लस बी की पावर माइनस, एक बार किया तो -1, दो बार किया तो -2, या -2 आ गया। अच्छा, जब इसको दो बार डिफ्रेंशिएट किया तो -2 बाद में आ रहा है, यानी कि पहले -1 आया और फिर -3, 3 प्लस 1 तक गए, ठीक है। तो एक बात एक जैसा दिख रहा है आपको, कहाँ दिख रहा है, एक जैसा सिमेट्री बनानी पड़ेगी ना, तो यानी कि इसको हम लिखेंगे -2 प्लस 1 -3 प्लस 1, ऐसे लिखना पड़ेगा ना भाई, एक जैसा बनाना पड़ेगा ना। तो ये आ जाएगा ए की power 3 into a x plus b की पावर माइनस का 3। नोट करिए इसको, फिर रब करें, ये अपना बनाइए, जैसे लिखिए, वो बहुत कंफ्यूज करेगा। अभी देखते हैं कैसे आता है। वो ये के लिए पहले कर दीजिएगा, गलती से हम इधर लिख गए, पहले कर दीजिएगा -1 -2।
पर लास्ट वाले को याद रखिएगा कि -3 + 1 लिखा हुआ है, ये याद रखिएगा।
-3 नहीं, हाँ
मतलब लास्ट वाला, मतलब इससे रिलेट करेंगे तो लास्ट वाला -2 + 1 लिखा है, लास्ट वाला -3 + 1 लिखा है। तो जब हम n बार डेरिवेटिव करेंगे इसका तो ये आएगा a की पावर n आएगा, क्योंकि वो तो सिमेट्री चल रही है। ये आएगा ax plus b की पावर माइनस का n। अब देखो यहां पर देखिए, फिर हमने गलती कर दी, वो पहले लिखो बाद में लिख रहे हैं। देखो ये -1 आएगा, ये -2 आएगा, ये -3 आएगा, तो n बार में क्या आएगा? जब आपने दो बार डिफ्रेंशिएट किया तो ये -2 + 1 आया लास्ट वाला, तीन बार किया तो -3 + 1 आया, तो n बार किया तो -n + 1 आया, इंटू ए की पावर n आया, इंटू ax plus b की पावर माइनस का n आया। ठीक है, पहुंचिए यहाँ। देखिए ये कितनी बार डिफ्रेंशिएट आपने किया है? क्या पहली बार डिफ्रेंशिएट करने पर 1 माइनस साइन आया था? पहली बार डिफ्रेंशिएट करने पर -1 माइनस निगेटिव नहीं आया ना, तो निगेटिव तो एक बार कम आया है ना, कितनी बार आया है? तो -1 की पावर n - 1 आया, नहीं समझे? ये 1 बचा इंटू 2 बचा इंटू 3 बचा और ये n - 1 हो जाएगा, माइनस कॉमन लिया है ना, यानी कि इधर बढ़ रहा है ना, बढ़ते बढ़ते कहां तक गया है? n - 1 तक, n minus नहीं, माइनस कॉमन ले लिया ना, n - 1 तक, तो घटते घटते कहां तक आया है?
माइनस
1 तक। कौन घट रहा है? n - 1 घटते घटते 1 तक आया ना। तो जब कोई नंबर घटते घटते 1 तक आता है तो वो क्या लिखा होता है? फैक्टोरियल।
हाँ
यानी ये आपका n - 1 factorial है और इंटू ए की पावर n है और इंटू ax plus b की पावर माइनस n है। समझ में आई बात नहीं आई? ठीक है, अब ये नोट करिए, लेकिन हम डायरेक्ट अभी इसका एक और कॉन्सेप्ट बता रहे हैं। इसका सेकेंड मेथड है, देखो ये मैथमेटिक्स है इसलिए इसका नाम रखा गया मैथमेटिक, जो मस्तक पे टिक लगा दे हैं। बड़े बड़े को ऐसा कहते हैं कि ज़्यादा पढ़ने से खोपड़ी के बाल उड़ जाते हैं, लेकिन न्यूटन साहब के तो बाल बहुत बड़े बड़े थे, हमको देखते हैं पिक्चर में, तो इसका मतलब ये कॉन्सेप्ट गड़बड़ लग रहा है ना। हाँ, वो ऐसा होता नहीं है। देखो अगर मैं एक बार डिफ्रेंशिएट कर रहा था तो क्या आ रहा था? A upon a x plus b आ रहा था ना, यानी कि a into a x plus b का इनवर्स आ रहा था। अब ये बताओ ये चीज़ यहाँ है कि नहीं है? इसका डेरिवेटिव पढ़ चुके हैं ना हम। तो अगर मैं इस चीज का एक बार डिफ्रेंशिएट हो गया है ना, और कितनी बार करना था हमको? एन बार। एक बार हम कर चुके हैं, अब कितना बचा?
नहीं, n बार तो डिफ्रेंशिएट इसका करना है ना, एक बार तो हो चुका ना डिफ्रेंशिएशन, और एक बार डिफ्रेंशिएशन होने से लॉग चेंज हो गया।
n minus
तो अब अगर इस चीज को एक बार कम डिफ्रेंशिएट कर दें चलेगा, मतलब हम जो dn आप निकालना है ना log ax plus b को, इसको अगर a लिखा पहले से, अगर इसका एक बार कम डिफ्रेंशिएट कर दें चलेगा। तो बात वही मैं कर रहा हूं भाई, log का एक बार डिफ्रेंशिएशन हो चुका है, अब इसका n minus 1 बार कर दें, एक कम कर दें, तो आपका जो ये जो रिजल्ट है इसमें n की जगह क्या रख दो, n minus 1 चलेगा ना, n minus 1 बार कर रहे हो ना, तो रख दो उठा के, ये क्या बन जाएगा, a तो है ही है, ये बनेगा आपका -1 की power n minus 1 factorial n minus 1 a की power n minus 1 upon a x plus b की पावर n minus 1 और प्लस 1 पहले से दिखा हुआ, ये कट गया, तो ये क्या आ गया आपका, a की पावर n minus 1 ये है और 1 पावर ये है, तो a की पावर n हो गया, -1 की power n minus 1 factorial n minus 1 upon a x plus b की पावर n। इसके पहले अभी यही रिजल्ट आप प्रूफ किए हो ना, नहीं समझे? तो हम यही कर लें, एक बार डिफ्रेंशिएट कर दें, बाद में हमारा ये रिजल्ट है उसको एक बार एक उससे कम करके n minus 1 बार डिफ्रेंशिएट कर दें। समझ में बात आई नहीं आई? नोट करिए इसको। तीसरा फार्मूला, अगर आपको dn of e to power a x plus b करना है तो हम जानते हैं अगर इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करो कितना आएगा, a e to power a x plus b, दो बार करो तो क्या आएगा, ए स्क्वायर ई तो यही रहेगा ना। तो इसी प्रकार से n बार करोगे, n बार करोगे तो आएगा a to power n e to power a x plus b, हो गया। नोट करिए, तो इजी है। कॉम्प्लिकेशन पहले वाला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है क्योंकि अलजेब्रिक है, एम एन बहुत सी चीज़ें वहाँ पर थी। चौथा फार्मूला, अगर आपको dn of करना हो a to power a x plus b, या केवल a to power x लिख दो, जो भी करना हो, a to power x a x क्यों है नहीं, ए एक्स प्लस बी लिख दो, चाहे केवल आप जो है ए टू पावर एक्स ऐसे लिखा दो।
log ही पड़ जाएगा। 2x plus b को x मान के लिखना।
अब जरा देखिएगा, हाँ इसको ए एक्स प्लस बी लिखा तो कोई दिक्कत नहीं। जब एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे कितना आएगा, अब आप बताइए d by d x of a to power x हमने क्या पढ़ा है, भूल गए हैं, a to power x
x
<coughs> Log a to base e। अब एक लफड़ा बस उसमें यह है कि a की पावर में हमने यहाँ पर जो है, यहाँ भी a लिख रखा है तो कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, ठीक है। इसको आप bx plus c कर दो, चलेगा, क्योंकि यहाँ भी a लिखा वहाँ भी a लिखा तो एक जैसा आपको लगेगा। जब आप एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो बाहर क्या आएगा, b आएगा। इसको आपने मन में क्या माना है, x माना है ना, तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, a to power b x plus c into log a to base e आएगा। ये होता है ए टू पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। अच्छा, दो बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो आपने क्या किया, देखिए b log a, b log a to base e पहले से लिखा हुआ है ना, और जब इसको डिफ्रेंशिएट करो तो फिर b आएगा, तो फिर b square हो जाएगा, ये फिर log a आएगा, फिर इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, तो और ये इंटू में क्या आएगा, a to power b x plus c। तो अगर आपने n बार डेरिवेटिव किया तो क्या होगा, b to power n log a to base e की power n a to power b x plus c, ये n बार डेरिवेटिव हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कौन सा नंबर था, पता नहीं कौन सा नंबर था। अब आपको dn निकालना है sin a x plus b। अब यहाँ थोड़ा सा लफड़ा स्टार्ट होना शुरू हुआ है। देखो एक बार डिफ्रेंशिएट करो जरा, तो sin a x plus b का क्या होगा, a बाहर आएगा और ये आएगा cos a x plus b। अब एक लफड़ा भाई, पहली बार डिफ्रेंशिएट किया तो कॉज आ गया, दोबारा करेंगे तो माइनस साइन आएगा, दोबारा करेंगे तो माइनस कॉज आएगा, कहे माइनस साइन हुआ है ना तो साइन प्लस होगा।
नहीं, माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस।
तो क्या nth बार डेरिवेटिव में प्लस होगा कि माइनस होगा, आप बता सकते हैं? नहीं बता सकते, आइडिया तो नहीं बता सकते भाई। एक बार <clears throat> plus में कॉज आया, फिर माइनस साइन आएगा, फिर माइनस लगा रहेगा, साइन का कॉज हो जाएगा, फिर कॉज का फिर निगेटिव होगा, माइनस फिर प्लस बन जाएगा। तो nth derivative में आप ये नहीं बता सकते कि माइनस आएगा कि प्लस आएगा, ये आप नहीं बता सकते कि साइन आएगा कॉज आएगा। तो एक सिमेट्री तो बनी नहीं, तो हम फॉर्मूला भी नहीं बना सकते हैं। तो हम सिमेट्री बनाना चाहते हैं, तो हम ऐसा करते हैं कि यही चीज़ ये बना दें, साइन बना दें इसको। तो इसको अगर हम चाहें, इसको साइन ये ए एक्स प्लस बी लिखा रहने दें और प्लस पाई बाई 2 कर दें, चलेगा। तो sine 90 plus theta cos theta होता है। तो आप कहेंगे ये बताइए, अगर हम इसको sine 90 minus a x plus b कर देते तो क्या दिक्कत थी? दिक्कत थी, दिक्कत ये थी ना कि भाई ये जो ये नेगेटिव हो गया ना, ये दिक्कत करेगा। तो आप कहेंगे माइनस कॉमन ले लेते हैं, हम उल्टा लिख देते हैं, तो ये बन जाएगा आपका a x plus b minus pi by 2। ये लिखने के लिए आपको नेगेटिव कॉमन लेना पड़ेगा ना, तो आप सिमेट्री बनाने के लिए करेंगे ना, तो आपने ये पाई बाई 2 प्लस कर दिया। समझ प्लस क्यों किया, माइनस क्यों नहीं किया? अब दो बार डिफ्रेंशिएट किया इसको, अब ये होगा ना डिफ्रेंशिएशन, तो इसका फिर ए आएगा, तो बाहर क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, फिर ये कॉज में कन्वर्ट होगा, cos a x plus b की पावर पाई बाई 2, फिर आप साइन में करेंगे तो प्लस पाई बाई 2 करेंगे तो 2 पाई बाई 2 हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा sine a x plus b plus ये क्या हो जाएगा 2 पाई बाई 2। तो आप सोचेंगे अजीब मूर्ख हो, 2 पाई बाई 2 को पाई लिख दो, नहीं लिखना चाहते ना, क्योंकि हम सिमेट्री बनाना चाहते हैं ना। एक बार में पाई बाई 2, दो बार में 2 पाई बाई 2, तीन बार में 3 पाई बाई 2। तो y3 is equal to क्या हो जाएगा ए की power 3 sine a x plus b plus ये हो जाएगा आपका 3 पाई बाई 2। तो इसी प्रकार से जब हम इसका nth derivative निकालेंगे तो आएगा ए की power n sine a x plus b की plus a x plus b plus n pi by 2। समझ में आई बात नहीं आई? अब ये रिजल्ट आपको डायरेक्ट याद करना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा। ए एक्स प्लस बी बोले तो x का कोफिशिएंट a है और जो कांस्टेंट टर्म है वो b है, कंपेयर करना पड़ेगा ना भाई, हर जगह आपको फार्मूला लिखना पड़ेगा। जैसे हमने आपसे कहा कि what is the nth derivative of sine 4x plus 5, तो आप लिखेंगे we know that nth derivative of sine a x plus b is this. तो यहाँ a क्या है 4 है, b क्या है 5 है, तो
तो फॉर्मूला जब लिखेंगे तब तो अपने आप ही आ जाएगा।
हाँ वही मतलब फार्मूला आपको लिखना पड़ेगा we know that. तो ये हो जाएगा 4 की power n sine 4x plus 5 plus n pi by 2। अब हमने कहा 5 बार करो तो n को 5 रख दो, जितनी बार करना है n को रख दीजिएगा। भाई nth derivative मतलब n ही बार नहीं है, वो 5 बार 7 बार 8 बार ये लिखेंगे, ठीक, नोट करिए। अब जैसे मान लिया e to power a x sine b x plus c है, देखिए मान लिया आपको डी एन निकालना है e to power a x sine b x, केवल बी एक्स लिख दो, सी लिखने में बहुत लंबा पड़ेगा, बी एक्स प्लस सी लिख दो, लिखा हुआ है इसमें भी, तो बी एक्स प्लस सी लिख ही दीजिए। अब आपको दिख रहा है कि अब जब इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कौन सा रूल लगाएंगे आप, प्रोडक्ट रूल लगाएंगे। First function d by d x of second function plus second d by d x of first function, तो साइन कॉज में एक जगह चेंज हो जाएगा, ठीक है। दोबारा लगाएंगे तो फिर जब आप पहली बार करोगे तो दो स्टेप बन जाएंगे ना, फिर लगाएंगे प्रोडक्ट रूल। तो क्या nth derivative में आप ये बता सकते हैं कि साइन होगा कि कॉज होगा? नहीं बता सकते आप, ठीक है। तो इसलिए हम पहले एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। तो एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे y1 तो क्या आएगा, देखिए first function e to power a x sine b x plus c का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, b cos b x plus c plus second function sine b x plus c, और ई टू पावर एक्स क्या होगा, a e to power x, सही कहा मैंने। अब प्रॉब्लम अगली बार जब डिफ्रेंशिएट करेंगे ना तो यहाँ भी लगेगा प्रोडक्ट रूल और ये कॉस बदल जाएगा माइनस साइन में, माइनस साइन में। अब nth बार में माइनस होगा, प्लस होगा, साइन होगा, कॉस होगा, हमको नहीं मालूम, और इतने प्रोडक्ट रूल बन जाएंगे कि हमारी हालत ख़राब हो जाएगी। तो थोड़ा सा टेक्निक लगाते हैं, e to power a x common ले लेते हैं, यहाँ क्या बचेगा, पहले वो लिखते हैं a sine b x plus c plus b cos b x plus c. ज़रा समझिएगा, हम चाहते हैं साइन में कन्वर्ट हो जाए, तो साइन ही था और साइन ही वहाँ जाए। क्या कुछ ऐसा सिस्टम लग रहा है साइन में कन्वर्ट हो सकता है? देखिए अगर ये हो जाए कॉस थीटा और ये हो जाए साइन थीटा, तो यानी कि sine A cos B plus cos A sine B, sine A plus B का फॉर्मूला बन जाएगा। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर एक एजम्पशन किया, ए को मान लिया हमने आर कॉस थीटा और बी को हमने मान लिया, बी को हमने मान लिया आर साइन थीटा. बाद में आर और थीटा को हम गायब कर सकते हैं। कैसे गायब करेंगे? अगर इन दोनों को स्क्वायरिंग या एडिंग कर दें तो a square plus b square is equal to r square cos square theta plus r square sine square theta. R square common लेंगे तो cos square plus sine square क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। यानी स्क्वायरिंग एडिंग करके तो हम आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल सकते हैं a square plus b square, और दोनों को डिवाइड कर दें थीटा निकाल सकते हैं, और ए और बी के टर्म में निकाल सकते हैं, और ए और बी ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, जब डिवाइड करेंगे तो tan theta is equal to आएगा बी अपान ए, तो थीटा निकल आएगा tan inverse b upon a, कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हमने इसलिए लिखा कि हम बाद में इसको रखेंगे, लेकिन ये फेयर वर्क है, रफ वर्क नहीं है। तो जब यहाँ रखेंगे y1 is equal to e to power a x, अब देखो यहाँ आपने लिखा आर कॉस थीटा, यहाँ आपने लिखा आर साइन थीटा, are आपने ले लिया कॉमन, ठीक है। तो ये क्या बचेगा, sine A cos theta plus cos A sine theta, तो साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला बनेगा, यानी ये बन गया sine b x plus c plus theta, सही कहा मैंने, ठीक है। यहाँ तक पहुंचिए आप। अब देखो एक बार आपने डिफ्रेंशिएट कर दिया, अब जरा सावधान, अगर दोबारा डिफ्रेंशिएट करें हम, अब करेंगे डायरेक्ट, लिखेंगे डायरेक्ट, तो जब फर्स्ट फंक्शन इसका फिर बी बाहर आएगा प्लस सेकेंड फंक्शन इसका फिर ए बाहर आएगा, तो लगभग ऐसा ही बनेगा ना, केवल एंगल इसका क्या आएगा, b x plus c plus theta ये आएगा। तो जब एजम्पशन करेंगे तो एक थीटा और प्लस हो जाएगा, यानी कि अगर हम y2 करें तो क्या आएगा, e to power a x और आर फिर आएगा आर स्क्वायर, और ये आएगा sine b x plus c plus 2 theta. तो अब कोई सिमेट्री पकड़ में आई? वैसे नियमतः दो बार डिफ्रेंशिएट करना चाहिए सिमेट्री पकड़ने के लिए, लेकिन सिंपली ये दिख रहा है इसलिए हमने डायरेक्ट कर दिया, ठीक है। अब सिमिलरली एन बार डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, सिमिलरली एन बार डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। सिमिलरली जब हम वाई एन करेंगे तो क्या आएगा, e to power a x r to power n, और ये आएगा sine b x plus c plus n theta. तो ये आपका nth derivative होगा, ठीक है, नोट करिए। और देखिए जो हमने बीच में आर निकाला है, एजम्पशन तो आप लिखेंगे, लास्ट में लिखेंगे आप कि where r is what, under root a square plus b square, और theta is what, tan inverse b by a. तो आप अपना आंसर थीटा के इसी टर्म में छोड़ देंगे, लिख देंगे कि आर ये है और थीटा ये है, ठीक है। अब ये सिमिलरली कर लेंगे e to power x cos b x plus c, लेकिन ध्यान रखिएगा जो ए बी का एजम्पशन इसमें ऐसा होगा कि जिसमें कॉज में कन्वर्ट हो जाइए, ठीक है। तो इसका जब nth करेंगे तो इसका फॉर्मूला भी क्या आया था, e to power a x बाहर आया था, तो are to power N यहाँ भी आएगा, e to power a x यहाँ भी आएगा, और ये भी आएगा cos b x plus c plus n theta, direct होगा, ठीक है। और theta is n r is what, वो आपको बताया गया है क्या होता है, ठीक है। तो ये आपका कॉज का हो गया। अब सर हम समझिएगा थोड़ा सा टेक्निकल।